Hello friends, कैसे हो आप? आशा है कि आप सब ठीक होंगे। तो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक न्यू रेसिपी। रेसिपी का नाम है paneer tikka, जो आपने आज तक होटल में ऑर्डर करके खाया होगा या शादी में खाया होगा, लेकिन अगर इसी पनीर टिक्के को आप घर पे बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अच्छा बनने वाला है। फ्रेंड्स, इसे आपने एक बार बनाकर खा लिया तो आप इसका स्वाद कभी भी नहीं भूल पाएंगे और आप इसे बार बार बनाकर खाएंगे। हाँ फ्रेंड्स, इसके लिए हमें कुछ ज़्यादा इंग्रेडिएंट की भी ज़रूरत नहीं होती। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने 2 कटोरी टमाटर की प्यूरी ली हुई है। ये तड़के के लिए ऑयल है, ये मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया हुआ है। आप चाहो तो इसमें घी भी ले सकते हैं या फिर इसमें रिफाइंड ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, ये मैंने अपनी मोटे क्यूब्स paneer की कर ली हैं। मैंने ये 200 ग्राम paneer लिया हुआ है और ये बारीक कटे हुए प्याज हैं और ये है पनीर टिक्का मसाला। सिर्फ इन्हीं इंग्रेडिएंट से मैं आज आपको paneer tikka masala, paneer tikka बनाकर दिखाऊंगी, जो बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अच्छा बनने वाला है। फ्रेंड्स, अब आप सोच रहे होंगे ये paneer tikka masala कौन सा है और कैसा है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह की एक पैकिंग आती है। तो फ्रेंड्स देखिए, आप किसी भी ग्रोसरी शॉप से इसे ला सकते हैं या आपको नॉर्मली किसी भी शॉप से मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, इस पनीर टिक्के पैकेट मसाले में आप 3 बार अपना paneer tikka masala बना सकते हो, क्योंकि इसमें ये पाउडर निकलता है। आप इस पाउडर को सिर्फ 2 स्पून ही यूज़ कीजिएगा। अगर आप 2 स्पून इस पाउडर को यूज़ करेंगे तो आप एक पैकेट में 3 बार अपना paneer tikka बनाकर तैयार कर सकते हैं और यह बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यम्मी बनता है। तो देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मेरा ऑयल गर्म हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे कुछ खड़े मसाले। खड़े मसालों में मैंने लिया हुआ है 2-3 तेज़ पत्ते, 2 मोटी काली मिर्च और फ्रेंड्स ये है लौंग और ये छोटे काली मिर्च। तो फ्रेंड्स ये मैंने मोटी इलायची ली हुई है, तो फ्रेंड्स ये मैंने 2 मोटी इलायची ली हुई है। तो अब हम इन्हें अपने तड़के में डाल लेंगे। और अब मैं इसमें डालूंगी जीरा। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हमारे जीरे ने कलर चेंज कर लिया है, हमारा जीरा ब्राउन कलर का हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटे हुए प्याज। और अब मैं अपने प्याज को हल्का ब्राउन कलर का कर लूँगी। जब तक हमारे प्याज पक नहीं जाते तब तक मैं इसे इसी तरह हिलाती रहूँगी। तो फ्रेंड्स, आपको अपने प्याज का हल्का हल्का भून लेना है। आपको इन्हें ना तो ज़्यादा ब्लैक करना है और ना ही ज़्यादा पकाना है। हल्का ब्राउन कलर तक आप इसे इसी तरह पकने देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हमारे प्याज हल्का ब्राउन कलर का हो चुका है, यह अच्छे से पक चुके हैं। आपको इन्हें ज़्यादा ब्लैक बिल्कुल नहीं करना है। इसी कंडीशन में आपको इसमें डाल देना है थोड़ा सा हल्दी पाउडर तो फ्रेंड्स, ये मैंने हाफ टी स्पून इसमें हल्दी पाउडर डाल दिया ताकि हमारे मसाले अच्छे से पक जाएं। और फ्रेंड्स, अब मैं इसमें डालूंगी लाल मिर्च पाउडर। तो देखिए, ये मैंने हाफ टी स्पून इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है। और अब मैं इसमें डालूंगी धनिया पाउडर। तो देखिए, ये मैंने 1 स्पून इसमें धनिया डाल दिया है। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि हमारे मसाले अच्छे से पक जाएं। और फ्रेंड्स, ये मैं इसमें डालूंगी सब्जी मसाला। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे मसाले अच्छे से पक चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे टमाटर की प्यूरी। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसमें 3 से 4 टमाटर की प्यूरी डाल दी है। तो फ्रेंड्स, अब मैं इसे इसी तरह पकने दूंगी। इसे पकने में 15 से 20 मिनट लग जाते हैं। तब तक हम अपने तो मैंने paneer tikka masala लिया हुआ था उसमें डालेंगे थोड़ा सा दूध। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने जो paneer tikka masala लिया हुआ था इसमें मैं थोड़ा सा दूध ऐड करूँगी। आपको इसमें 3 से 4 चम्मच ही दूध डालना है, ज़्यादा दूध की ज़रूरत नहीं होगी। तो फ्रेंड्स, अब मैं इसे अच्छे से हिला लूँगी ताकि इसमें लम्स ना रहें बिल्कुल भी। फ्रेंड्स, जो आपको दूध लेना है वो अनबॉइल्ड लेना है, I mean वो दूध आपका बॉईल नहीं होना चाहिए, आपको कच्चा दूध लेना है इसमें। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने अपने पनीर टिक्का मसाले को अच्छी से इसकी प्यूरी बना ली है, आप देख सकते हो। और आपको इसे तब तक हिलाना है जब तक इसमें जो लम्स हैं वे ख़त्म नहीं हो जाते। तो देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मेरा मसाला बनकर तैयार हो चुका है।
तो फ्रेंड्स, अब 5 से 7 मिनट तक हम अपनी प्यूरी को अच्छे से पकने देते हैं, तब तक मैं इसे ढक देती हूँ।
तो देखिए फ्रेंड्स, अब मैं अपनी कढ़ाई को ओपन करके देख लेती हूँ क्योंकि 5 मिनट हो चुके हैं हमारी प्यूरी को बॉईल होते। तो देखिए फ्रेंड्स, अब आप देख सकते हैं आपकी प्यूरी बिल्कुल अच्छे से प्यूरी आपकी पक चुकी है और यह काफ़ी टाइट भी हो चुकी है। तो इसका मतलब हमारी प्यूरी बनकर तैयार हो चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे जो हमने paneer tikka masala तैयार किया था वो। फ्रेंड्स, आपको एक बात का खास ध्यान रखना है कि आपको अपनी प्यूरी अच्छे से इसी तरह पकाने के बाद ही अपना ये मसाला यूज़ करना है। उससे पहले आपको इस मसाले को बिल्कुल नहीं डालना है, नहीं तो इसका टेस्ट बिल्कुल अच्छा नहीं आएगा। तो फ्रेंड्स, अब मैं इसमें अपना paneer tikka masala डाल देती हूँ और इसी में ही मैं थोड़ा सा दूध और डाल के इसे अच्छे से हिला के इसी में डाल दूँगी। फ्रेंड्स, आपको इस कंडीशन में इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालना है। अब मैं इसी तरह अपने मसाले को भी धीरे धीरे पका लूँगी क्योंकि जो मसाला हमने इसमें डाला है वो भी हमें पकाना है। मैं इसे अब लो फ्लेम पर कर दूँगी, आपको इसे हाई फ्लेम पर बिल्कुल नहीं पकाना है। तो फ्रेंड्स, अब मैं इसे हिला दूँगी क्योंकि आपको इसे हिलाते ज़रूर रहना है क्योंकि हमारा मसाला इसमें डलने के बाद क्या है चिपकने लगता है।
अब हमारे मसाले में से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है, क्योंकि हमारे जो हमने इसमें मसाले यूज़ किए हैं वो भी पक चुके हैं और जो हमने इसमें मसाला डाला है उसमें भी उसे डालने के बाद बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। तो फ्रेंड्स, अब मैं इसमें डालने वाली हूँ 1 स्पून नमक। तो आप इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल लीजिएगा। और अब मैं इसमें डालूँगी हाफ टी स्पून गरम मसाला। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हमारी प्यूरी का कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है। आपको अपनी प्यूरी को इसी तरह पकाना है, जब तक आपकी प्यूरी अच्छे से तेल ना छोड़ दे तब तक आपको इसे इसी तरह पकाते रहना है। और फ्रेंड्स, आप इस बात को नोट भी कर सकते हैं, अब यह नीचे की तरफ थोड़ा थोड़ा लगने भी लगा है। तो इसका मतलब जो हमने इसमें पनीर टिक्का मसाला डाला था वो भी अच्छे से पक चुका है। तो अब मैं इसे थोड़ी देर के लिए ढक के पका लूँगी ताकि हमारा जो मसाला है वो काफ़ी अच्छे तरीके से पक जाए। तो अब हम इसे ओपन करके देख लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी प्यूरी बहुत ही अच्छे तरीके से पक चुकी है, आप देख सकते हो। अब हम इसमें डालेंगे हाफ ग्लास पानी। तो देखिए मैंने इसमें पानी ऐड कर लिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, आप इसका कलर देख सकते हो कितना अच्छा कलर आया हुआ है। अब इसे हम थोड़ी देर के लिए बॉईल होने देंगे ताकि हमारा पानी और मसाला अच्छे से पक जाए और हमारी प्यूरी परफेक्ट बनकर तैयार हो जाए। तो फ्रेंड्स, अब मैं इसे ओपन करके देख लेती हूँ। आप देख सकते हो हमारी प्यूरी कितनी अच्छी बनी हुई है। देखिए हमारी प्यूरी बहुत ही बढ़िया और बहुत ही अच्छी बनकर तैयार हो चुकी है। अभी इसे 2 से 3 मिनट तक हम और पकाएंगे। और अब मैं इसमें डाल दूँगी अपनी paneer, जो कि मैंने मोटी क्यूब्स कर रखी थी, और इसे अच्छे से हिला देंगे। वाह, तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इसका कलर भी कितना अच्छा आया हुआ है और यह जितने दिखने में अच्छा दिख रहा है उतना खाने में भी बहुत ही टेस्ट, बहुत ही बढ़िया बना है। तो अभी मैं इसे 2-3 मिनट के लिए और पका लेती हूँ, तब तक मैं इसे ढक देती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे 2 से 3 मिनट हो चुके हैं। अब मैं इसे ओपन कर लूँगी और अपनी प्यूरी को अच्छे से हिला दूँगी। तो देखिए यह कितना बढ़िया बनकर तैयार हो चुका है, आप देख सकते हो। जितना ये दिखने में अच्छा दिख रहा है उतना खाने में भी बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यम्मी बना हुआ है। इसे और स्वाद बनाने के लिए मैं इसमें डाल दूँगी 1 स्पून घी। ये मैंने देसी घी का यूज़ किया हुआ है, तो इसे आप ज़रूर डालना, इससे इसका स्वाद और बढ़ जाएगा और इसमें से खुशबू बहुत अच्छी आएगी। वैसे तो ये ऑप्शनल है, लेकिन आप इसे डालेंगे तो यह बहुत ही स्वादिष्ट और अच्छा लगेगा। अब मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया।
तो देखिए मैंने इसमें धनिया भी डाल दिया है। तो फ्रेंड्स, हमारा पनीर टिक्का मसाला बनकर तैयार हो चुका है। यह बहुत ही टेस्टी और बहुत ही बढ़िया रेसिपी बनकर तैयार हो चुकी है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा पनीर टिक्का मसाला बनकर तैयार हो चुका है। आप देख सकते हो इसकी प्यूरी भी कितनी अच्छी और कितनी बढ़िया बनी हुई है। फ्रेंड्स, ये जितना दिखने में अच्छा दिख रहा है उतना खाने में भी बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यम्मी बना हुआ है। तो फ्रेंड्स, अब मैं इसकी गार्निश के लिए इसके ऊपर डाल दूँगी थोड़ा सा धनिया। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और इसे एक बार। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। फ्रेंड्स, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फ्रेंड्स, नोटिफिकेशन बेल जरूर दबाएं ताकि आपको हमारी नई वीडियो का लिंक मिलता रहे।